Hello friends, Yuva computer academy channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो रहेगा वो है आपका dca first semester और pgdca first semester से, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर दोनों के रहेंगे इसमें, dca और pgdca के, और सब्जेक्ट रहेगा आपका PC PACKAGE subject से, ठीक है। PC PACKAGE में आपका यूनिट नंबर 1 में क्वेश्चन है virus क्या है, विभिन्न प्रकार के virus को समझाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आज समझेंगे कि virus क्या होता है, कंप्यूटर में virus कैसे आता है और हमारे कंप्यूटर में virus आ जाता है तो इसको हम कैसे जानेंगे कि हमारे कंप्यूटर में virus आ चुका है, virus को रोकने के क्या उपाय हैं और इसके प्रकार भी मैं इसी वीडियो में आपको सारा virus का सिस्टम पूरा बता दूंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं यहाँ पर कि virus क्या होता है आपका। तो दोस्तों जो virus है आपका, virus भी एक प्रोग्राम होता है। क्या होता है आपका? प्रोग्राम होता है, ठीक है। अब दोस्तों ये प्रोग्राम तो है, लेकिन इसको बनाया कौन ने है? तो दोस्तों जैसे आपके प्रोग्राम होते हैं तो प्रोग्राम को बनाने के लिए कोई प्रोग्रामर होता है, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों जो virus है, virus भी हमारा क्या होता है यहाँ पर कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। इसको भी किसी प्रोग्रामर के द्वारा बनाया जाता है। किसके द्वारा? प्रोग्रामर के द्वारा बनाया जाता है, ठीक। अब दोस्तों ये बनाया जाता है और ये स्वयं को दुगना करने में सक्षम होता है। क्या होता है? ये स्वयं को दोगुना करता है। क्या करता है? दोगुना। जैसे दोस्तों आपके कंप्यूटर में virus आ जाता है तो ये आप देखते हो कि कई बार आपकी फाइलें जो कंप्यूटर में है वो क्या हो जाती हैं, डबल डबल हो जाती है ना। तो ये क्या करता है, स्वयं को दोगुना करने की क्षमता रखता है, ठीक। अब दोस्तों ये उतना ही वर्क करता है जितना कि इसको प्रोग्रामर ने क्या किया है, निर्देश दिया है। कंप्यूटर में जैसे आपका virus आ जाता है तो ये आपके कंप्यूटर में उतना ही कार्य करता है, कंप्यूटर को उतना ही नुकसान पहुंचाता है कि जितना कि इसको प्रोग्रामर ने बनाते समय जो इसको निर्देश दिए थे। क्या दिए थे? निर्देश दिए थे। उस निर्देश के ही अंदर क्या करता है, ये अपना कार्य करता है, ठीक। अब दोस्तों कंप्यूटर में यदि आपके virus आ जाता है तो हम virus को कैसे पहचानेंगे कि हमारे कंप्यूटर में virus आ गया है, है ना। तो यदि हमारे कंप्यूटर में virus आ जाता है तो ये हमारे कंप्यूटर में कैसे प्रभावित करता है, हम कैसे जानेंगे? तो दोस्तों कंप्यूटर को कैसे प्रभावित करता है, यहाँ पर यदि virus आ जाता है तो कंप्यूटर को किस तरह से प्रभावित करता है, आप कैसे जानोगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर ये प्रभावित कैसे करता है हम ये देखते हैं, प्रभावित, ठीक है इसका। तो यहाँ पर दोस्तों प्रभावित कैसे होता है, पहली चीज आपका कंप्यूटर की गति क्या हो जाती है, धीमी, है ना। कंप्यूटर की गति धीमी हो जाती है, कंप्यूटर की गति जो है दोस्तों धीमी हो जाती है। क्या? गति धीमी। दूसरा चीज आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, यदि virus आता है तो जो आपकी इंपॉर्टेंट सूचनाएं हैं उनको क्या कर देता है, नष्ट कर देता है, मतलब उपयोगी सूचनाओं को नष्ट करता है, उपयोगी सूचनाओं को नष्ट करता है, नष्ट करना, ठीक, ये आपका यहाँ पर प्रभावित होता है कंप्यूटर। अगला है दोस्तों, जैसे आपका कीबोर्ड है, क्या है, कीबोर्ड है, तो उसका कार्य बदल देता है, कीबोर्ड की कीज को कार्य बदल देता है, कीबोर्ड की कीज का कार्य बदलना, कीज का कार्य बदलना, ठीक, ये सब क्या होता है, कंप्यूटर में यदि virus आ जाते हैं तो ऐसे टाइप के प्रभावित होता है, ठीक है आपका। अब जैसे आपकी हार्ड डिस्क है, क्या है दोस्तों, हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क को क्या करता है, फॉर्मेट कर देता है, हार्ड डिस्क को फॉर्मेट करना, फॉर्मेट करना, ठीक। आपका पांचवा चीज क्या है दोस्तों, कैसे प्रभावित करता है, जैसे कंप्यूटर है, इसका कार्य बदल देना, कंप्यूटर का कार्य बदल देना, कार्य बदल देना, बदल देना, ठीक। फाइल की कॉपी बनाना, ये क्या है आपका सब यहाँ पर फाइल की कॉपी बनाना, कॉपी बनाना, ठीक। अब जैसे आपका आ जाएगा फाइलों का आकार बदलना, फाइल्स का आकार बदलना, बदलना, ठीक है। ये सब यदि आपके कंप्यूटर में हो रहा है तो आपके कंप्यूटर में virus आ चुका है, ठीक है। तो ये क्या करता है, कंप्यूटर को इस तरह से यहाँ पर प्रभावित करता है, कंप्यूटर को इस तरह से प्रभावित करता है। अब दोस्तों ये virus फैलता कैसे है, हमने देख लिया कि virus क्या है, एक प्रोग्राम होता है जो स्वयं को क्या करता है, दुगना करने की क्षमता रखता है, और इसको किसी प्रोग्रामर ने बनाया है। जैसे आपके प्रोग्राम बनते हैं, इसको किसी प्रोग्रामर ने बनाया होता है और ये उतना ही वर्क करता है जितना कि इसको प्रोग्रामर ने बनाते समय निर्देश दिए थे, ठीक है। अब दोस्तों virus आता कैसे है हमारे कंप्यूटर में, ठीक है। तो ये तो हो गया कि यदि इस तरह से आपका कंप्यूटर प्रभावित हो रहा है तो आपके कंप्यूटर में virus आ चुका है। अब हम बात करते हैं कि virus कैसे फैलता है, कंप्यूटर में आता कैसे है, virus फैलता कैसे है। अब बात कर रहे हैं हम कि virus जो है आपका कैसे फैलता है, virus कैसे फैलता है, फैलता है। तो दोस्तों virus फैलता कैसे है, यहाँ पर हम पहला पॉइंट ये देखेंगे कि ये आता है आपका द्वितीयक स्टोरेज माध्यम से। क्या आता है, सेकेंडरी स्टोरेज माध्यम से। हमने बोला द्वितीयक द्वितीयक संग्राहक, या हमने बोला द्वितीयक संग्रहण या स्टोरेज लिख सकते हैं हम, द्वितीयक स्टोरेज, स्टोरेज डिवाइस, द्वितीयक स्टोरेज माध्यम से हमने बोल दिया, यहाँ से माध्यम से हमने बोल दिया सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस भी बोल सकते हो। दूसरा चीज है आपका दोस्तों इंटरनेट से आता है। किससे आता है? इंटरनेट से भी आता है आपका virus. और तीसरा चीज आता है दोस्तों यहाँ पर चोरी की गई जो आपकी सॉफ्टवेयर होती है, क्या होती है? चोरी की गई सॉफ्टवेयर, चोरी की गई सॉफ्टवेयर से। और जो आप क्या करते हो दोस्तों यहाँ पर डेटा को शेयर करते हो ना, ठीक है, किसी डिवाइस के द्वारा, तो डेटा शेयर करने से भी आता है, डेटा शेयर करने से, ठीक। अब ये इस तरह से क्या आता है हमारे कंप्यूटर में फैलता है। जैसे दोस्तों द्वितीयक स्टोरेज डिवाइस, जैसे आपने क्या किया दोस्तों कि हमने क्या किया यहाँ पर कि आपके कंप्यूटर में कोई डिवाइस है, जैसे आपने क्या किया कि अपने कंप्यूटर में आप क्या करते हो, किसी का भी मोबाइल इंटरनेट कनेक्शन करने के लिए डेटा केबल से कनेक्ट कर लेते हो, या फिर आप क्या करते हो कोई डेटा दूसरे कंप्यूटर से कॉपी करके लाते हो और अपने कंप्यूटर में क्या करते हो पेस्ट कर लेते हो। जैसे आपका पेन ड्राइव है, पेन ड्राइव के द्वारा आपने क्या किया दूसरे मोबाइल दूसरे कंप्यूटर से आपने पेन ड्राइव में डेटा लाया और अपने मोबाइल में क्या कर रहे हो उसको कॉपी पेस्ट कर रहे हो, तो आपका क्या हो जाता है, वही है आपका सेकेंडरी स्टोरेज माध्यम से। अब आता है दोस्तों इंटरनेट से आता है आपका, क्या आता है? इंटरनेट से। जैसे दोस्तों आप अपने कंप्यूटर में इंटरनेट का यूज आजकल साधारण हो गया है, तो सभी लोग अधिकतम यूज करते हैं इंटरनेट का। तो दोस्तों इंटरनेट के द्वारा कैसे आता है, जैसे आप क्या करते हो इंटरनेट चला रहे हो, कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो या आप कोई सॉन्ग्स डाउनलोड कर रहे हो, वीडियो डाउनलोड कर रहे हो, ठीक है, तो वहां पे आपको पता नहीं चलता कि ये वीडियो है हमारा या एप्लीकेशन सही है हमारा, परफेक्ट एप्लीकेशन डाउनलोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वहां से आप कुछ भी चीज डाउनलोड कर लेते हो। यदि उस फाइल में virus है तो वो भी आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाता है, ठीक है। तो इंटरनेट में इस तरह से virus आता है। अब आता है आपका दोस्तों चोरी की गई सॉफ्टवेयर से। दोस्तों जैसे कोई इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर होता है तो आपको वो सॉफ्टवेयर पैसों में मिल रहा है, है ना, उसको इंस्टॉल करने में आपको क्या है, उसके लिए आपको पैसे को पैड करना पड़ रहा है, ठीक है, पैसे देना पड़ रहा है। लेकिन आप सोचते हो कि ये यार इस वेबसाइट में, या फिर आपको किसी यूजर ने बताया कि हमारी इस वेबसाइट में ये एप्लीकेशन फ्री डाउनलोड हो रहा है, कहीं ये हो रहा है, तो आप क्या करते हो उसको उस वेबसाइट में जाके डाउनलोड कर लेते हो, जबकि आपको मालूम है कि वो एप्लीकेशन आपको पैसों में इंस्टॉल होगा, ठीक है। तो आप ऐसे सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेते हो तो वो चोरी की हुई सॉफ्टवेयर है, वो सॉफ्टवेयर जो एक्सपायरी डेट की होती है, पायरेसी सॉफ्टवेयर होते हैं, तो आपका वो चोरी की गई सॉफ्टवेयर से आपके कंप्यूटर में virus आ जाता है। डाटा शेयर करने से दोस्तों, जैसे आप इंटरनेट के जरिए भी डेटा को शेयर करते हो, क्या करते हो, शेयर करते हो, व्हाट्सएप से करते हो, ईमेल से करते हो, तो आपने क्या किया, ईमेल भेजा और आपकी फाइल में क्या है, virus है, या सामने वाले यूजर की फाइल में virus है, तो वो भी क्या आता है, आप फाइल को शेयर करोगे तो इंटरनेट के जरिए वो भी शेयर हो जाता है आपका, ठीक है। तो इस तरह से virus हमारे कंप्यूटर सिस्टम में फैलता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे कि virus के प्रकार क्या क्या है, कौन कौन से प्रकार के virus है। दोस्तों मैं इसके पहले आपको बता देता हूं कि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो देखना, लाइक और कमेंट करना। और मैंने दोस्तों इसके पहले भी काफी यूट्यूब में अपने वीडियो अपलोड किया हुआ है, dca से रिलेटेड है, pgdca से रिलेटेड है आपके, और टैली और MS word, Excel सभी प्रकार के वीडियो हमारे चैनल में मिल जाएंगे, तो आप वहां प्लेलिस्ट में जाकर के हमारी देख सकते हैं सभी प्रकार के वीडियो। अब हम यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कि virus के प्रकार, Type of virus, virus के प्रकार, virus के प्रकार, ठीक। तो दोस्तों यहाँ पर जो virus के प्रकार हैं, मैं आपको कुछ मेन मेन ही प्रकार बताता हूँ, होते बहुत से हैं, है ना। जैसे आपका मैं dca pgdca के हिसाब से बता रहा हूँ कि आपका कौन कौन सा virus होता है, ठीक है दोस्तों। जैसे virus है आपका, यहाँ पर पहला virus आ जाएगा पार्टीशन टेबल virus. क्या जाएगा, Partition table virus, partition table virus, table virus, ठीक। दूसरा आपका आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर जैसे boot sector virus, boot sector virus. तीसरा आ जाएगा आपका दोस्तों यहाँ पर फाइल virus आ जाएगा। चौथा आ जाएगा आपका पॉलीमॉर्फिक virus, ठीक है। पांचवा आ जाएगा जैसे आपका दोस्तों यहाँ पर मैक्रो virus है, macro virus, ठीक है। आपका छठवां आ जाएगा जैसे शिथिल virus, शिथिल virus, ठीक। ये जैसे दोस्तों हमारे टाइप ऑफ virus होते हैं, है ना, virus के प्रकार, तो ये हमारे virus के प्रकार हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि पार्टीशन टेबल virus क्या होता है। दोस्तों पार्टीशन टेबल virus जो होता है आपका, ये कंप्यूटर में भी आपके आ जाता है तो क्या वर्क करता है कंप्यूटर में आने के बाद। तो दोस्तों पार्टीशन टेबल virus जो है आपका, यदि ये आपके कंप्यूटर में आ जाता है तो जो आपकी हार्ड डिस्क होती है, क्या होती है, hard disk, HHDD, hard disk drive. तो दोस्तों ये आपके हार्ड डिस्क के जो पार्ट होते हैं ना, जैसे मैंने बोल दिया ड्राइव सी होती है आपके, और यहाँ पे ड्राइव डी होती है, ऐसे होती है। तो ये हार्ड डिस्क के हमारे क्या है, पार्ट है यहाँ पर ड्राइव सी, ड्राइव डी। तो दोस्तों ये हार्ड डिस्क में आकर स्टोर हो जाता है और हार्ड डिस्क के जो पार्ट है ना, तो अंदर आके हार्ड डिस्क के कई पार्ट करता है। क्या करता है, हार्ड डिस्क के कई पार्ट बनाता है। क्या करता है, कई पार्ट बना देता है। जैसे सी है, डी है, इसके बाद आपका पता चले डी के बाद ई ड्राइव भी बन गया आपका, जो आपने नहीं बनाया है, ठीक है। तो हार्ड डिस्क में घुस के क्या करता है, ये हार्ड डिस्क को अलग अलग पार्टों में बांट देता है। और बूट रिकॉर्ड होता है जो, जैसे आपका सी ड्राइव में जो कंप्यूटर ऑन होता है ना, तो उसकी सारी सेटिंग्स होती हैं, तो वहां पे जाकर ये क्या करता है, कंप्यूटर को प्रभावित करता है। और हार्ड डिस्क में जो है आपका, हार्ड डिस्क में जाता है और रैम की जो गति है उसको कार्य करने की गति को कम कर देता है आपका पार्टीशन टेबल। रैम की गति को भी कम करता है, जो आपकी गति कार्य करती है रैम की जिस गति से, उस गति को क्या करता है यहाँ पर कम कर देता है, ठीक है। अब बात करते हैं हम बूट सेक्टर virus. तो दोस्तों बूट सेक्टर का मतलब ये होता है, बूट मतलब क्या होता है कि जब हम क्या करते हैं, कंप्यूटर को सीपीयू से ऑन करते हैं, कंप्यूटर को सीपीयू से ऑन करते हैं तो इसकी कुछ सेटिंग होती है हमारी हार्ड डिस्क में स्टोर होती है। किसमें होती है, हार्ड डिस्क में, है ना। तो जिस जगह पे स्टोर होती है हम उसको बोलते हैं बूट सेक्टर। क्या बोलते हैं, बूट सेक्टर, जो कि कंप्यूटर को चालू होने में मदद करती है, ठीक है। तो ये जाता है दोस्तों हार्ड डिस्क में जाता है, और हार्ड डिस्क में कहाँ पे जाता है, जहां पे हमारी कंप्यूटर के चालू होने की कुछ सेटिंग है स्टोर होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, बूट सेक्टर, बूट सेक्टर बोलते हैं यहाँ पे, है ना। दोस्तों ये क्या करता है, बूट सेक्टर में जाता है और बूट सेक्टर की जो सेटिंग्स रहती हैं आपकी, क्या रहती हैं सेटिंग्स, या जो आपका डेटा है कंप्यूटर को चालू करने वाले कुछ प्रोग्राम्स होते हैं, वहां पे जाके ये क्या करता है, उनको इफेक्ट देता है, है ना, उनको खराब करता है। तो आपका कंप्यूटर क्या होता है, चालू होने में क्या करता है, बहुत टाइम लगाता है, ठीक है। या इसका काम होता है कंप्यूटर को चालू ना होने देना, ये क्या है, किसका काम है, बूट सेक्टर का। अब दोस्तों बात करते हैं फाइल virus की। किसकी, फाइल virus की। तो दोस्तों जैसे आपका फाइल virus है, फाइल virus क्या करता है, कंप्यूटर में जो आपके फाइलें हैं इनका एक्सटेंशन बदल देता है। क्या कर देता है, जैसे आपकी फाइलें हैं, है ना, जैसे मैंने बोला आपने MS word से जो फाइल बनाई या मैंने बोल दिया नोटपैड से, तो आपका .txt extension code होता है। ऐसी बहुत सारी फाइलें हैं आपकी, वीडियो फाइलें होती हैं, ऑडियो फाइल होती है, इमेज फाइल, तो उनका एक्सटेंशन बदल देता है। अब एक्सटेंशन बदल देता है तो वो फाइल आपके कंप्यूटर में सपोर्ट नहीं करती है। तो इस तरह से फाइल virus हमारी फाइलों को नष्ट कर देता है कंप्यूटर की। अब आता है दोस्तों पॉलीमार्फिक virus. पॉलीमार्फिक virus क्या होता है आपका दोस्तों? पॉलीमार्फिक virus जैसे दोस्तों ये क्या करता है आपका हार्ड डिस्क में जाता है। किसमें जाता है? ज्यादातर हार्ड डिस्क में जाता है और हार्ड डिस्क को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। अब जैसे दोस्तों ये क्या कर देता है, बार बार बदलने की क्षमता रखता है। मतलब ये पॉलीमार्फिक क्या करता है आपका, बार बार बदलता है। क्या करता है, अपने आप को बार बार बदल जाता है, बदलता है, जिससे कि आपके कंप्यूटर में अलग अलग तरह के हार्ड डिस्क में जाके क्या करता है, नुकसान पहुंचाता है, ठीक। अब आता है दोस्तों मैक्रो virus. तो मैक्रो virus भी क्या करता है दोस्तों आपका, मैक्रो virus ये विशेष रूप का एक virus है दोस्तों। क्या है, विशेष रूप का है। ये मैक्रो virus जो है दोस्तों ये आपके डॉक्यूमेंट फाइल होती है। क्या होती है, डॉक्यूमेंट्स फाइल है ना। फाइल आपकी जैसे स्प्रेडशीट फाइलें हैं, क्या है, स्प्रेडशीट फाइलें हैं। इन फाइलों को क्या करता है जाके ये आपके कंप्यूटर में नुकसान पहुंचाता है। अब बात करते हैं शिथिल virus. तो शिथिल virus जैसे दोस्तों इसका नाम ही है आपका, हिंदी में बोलते हैं इसको गुप्त virus. क्या बोलते हैं, गुप्त virus. शिथिल मतलब क्या होता है दोस्तों कि आपके कंप्यूटर में ये virus आ जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। इस virus को ढूंढना बड़ी मुश्किल से ढूंढता है, ठीक है। जैसे दोस्तों ये है आपको वर्क करेगा लेकिन बहुत धीरे धीरे काम करता है, ये कंप्यूटर में नुकसान पहुंचाता है, इसको पकड़ना आसान नहीं होता, ठीक है। तो ये आपके दोस्तों मेन प्रकार के जो virus हैं वो हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों कि जो हानिकारक है, ये क्या है virus हमारे। अब हम बोलते हैं कुछ हानिकारक virus भी होते हैं हमारे। क्या, कुछ हानिकारक virus भी हैं, हानिकारक virus. तो हानिकारक virus में जैसे दोस्तों आपका आ जाता है, पहला virus आ जाएगा ट्रोजन। क्या आ जाएगा, ट्रोजन, ठीक है, ट्रोजन virus. अब आपका आ जाएगा दूसरा, यहाँ पर आ जाएगा वॉर्म्स, वॉर्म्स virus. तीसरा आ जाएगा दोस्तों वॉर्म, वॉर्म virus. और जैसे चौथा है आपका दोस्तों ईमेल ऑक्स, ईमेल hoax, email hoax. दोस्तों ये हमारे जो है यहाँ पर हानिकारक virus होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों कि हानिकारक virus तो ये हो गए। अब ये काम क्या करते हैं दोस्तों, जैसे ट्रोजन हॉर्स है तो ये क्या करता है दोस्तों, ये अपने आप को लाभकारी होने का दावा रखता है। क्या करता है, जैसे लाभकारी होने का मतलब ये कंप्यूटर में आ जाता है, लेकिन ये क्या करता है, आपको लगता है कि नहीं ये सॉफ्टवेयर हमारे लिए क्या है, लाभदायक है, लेकिन क्या करता है आपके कंप्यूटर को ये नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। अब किस तरह का नुकसान पहुंचाता है दोस्तों, ये क्या करता है आपके इसमें जो भी फाइलें हैं, ठीक है, इनका आईपी एड्रेस का नया नाम दे देता है, ठीक है। अब बहुत चीजें हैं जो ये क्या करता है, लाभकारी होने का दावा करता है, लेकिन वो चीज करता नहीं है। अब आता है बॉम्ब्स। दोस्तों जैसे बॉम्ब्स है आपका, बॉम्ब्स क्या करता है दोस्तों, ये एक छिपा हुआ virus होता है, ये छिपा हुआ होता है और ये क्या करता है, धीरे धीरे क्या करता है कंप्यूटर को खराब, धीरे धीरे फाइलों को नष्ट करता है और फिर एकदम से ही आपकी हार्ड डिस्क को क्या कर देता है, फॉर्मेट कर देता है। मतलब क्या कर देता है, ये एक बार में पूरी हार्ड डिस्क को आपको फॉर्मेट कर देता है, ठीक है। ऐसे आ जाएगा वॉर्म virus. तो वॉर्म virus भी क्या होता है दोस्तों, ये ज्यादातर आपको इंटरनेट के जरिए से आता है। किसके जरिए से, इंटरनेट के जरिए से आता है और हार्ड डिस्क को भरने का प्रयास करता है। वॉर्म क्या करता है, आपकी जो हार्ड डिस्क है उसको भरने का प्रयास करता है। ईमेल हॉक्स, ईमेल हॉक्स क्या होता है दोस्तों, ये बिल्कुल जब आप क्या करते हैं कोई ईमेल भेजते हैं, क्या करते हैं, ईमेल भेजते हैं, तो ये क्या करता है, नए प्रकार की सूचना दे देता है आपको, जो हमने नहीं भेजा वो ईमेल में दूसरी सूचना दे देता है। तो ये हमारे कुछ हानिकारक virus होते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि हम virus को कैसे रोकेंगे अपने कंप्यूटर में आने से। दोस्तों रोकने के लिए हम कुछ प्रोग्राम्स यूज करते हैं, virus को रोकने के लिए कुछ प्रोग्राम यूज करते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, antivirus कहते हैं। क्या कहते हैं, antivirus. तो हम बात करेंगे अब यहाँ पर antivirus प्रोग्राम की। antivirus प्रोग्राम, तो दोस्तों antivirus प्रोग्राम कौन कौन से हैं? antivirus का मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों कि हमारे कंप्यूटर में जो virus आते हैं उनको रोकथाम लगाने के लिए जो हमारे प्रोग्राम्स होते हैं कंप्यूटर के, उनको हम बोलेंगे antivirus प्रोग्राम। अब दोस्तों antivirus प्रोग्राम में आपका क्या आता है, पहला आता है चेक समर। क्या आता है, चेक समर एक प्रोग्राम है, CHECK check summer, ठीक है, SUMMERS check summer. दूसरा आता है दोस्तों यहाँ पर स्कैनर, स्कैनर। और तीसरा आता है आपका रिमूवर। रिमूवर। चेक समर क्या होता है दोस्तों? चेक समर एक आपका क्या होता है यहाँ पर antivirus होता है, antivirus प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर में इंस्टॉल किया जाता है, ठीक है। अब ये क्या होता है दोस्तों, चेक समर, जैसे आपका यहाँ पर गोल गोल आपने देखा होगा कि कई कंप्यूटरों में साइड में आपका नीले कलर का गोल गोल, तो वो antivirus पड़ा होता है उसमें, ठीक है। अब ये क्या करता है दोस्तों, चेक समर, ये केवल क्या करता है, virus को चेक करता है। क्या करता है, चेक करेगा। क्या करेगा कि चेक करता है, आपको बता देगा कि आपके कंप्यूटर में virus आ चुका है, ठीक है। ये उसको हटाएगा नहीं, सिर्फ आपको क्या करेगा कि आपके कंप्यूटर में virus आ रहा है, आ गया है, तो क्या करता है ये आपको उस virus की इंफॉर्मेशन देता है कि virus आ चुका है, ठीक है। इसलिए इसका नाम क्या है, चेक समर, ठीक। अब बात करते हैं यहाँ पर स्कैनर की। तो क्या करता है दोस्तों, स्कैनर जो होता है कि ये आपको कंप्यूटर में जो virus है इनको खोजता है। क्या करता है, खोजता है आपका, और खोजने के बाद ये खोज देगा आपको कि virus कहाँ पे है। और फिर रिमूवर का काम क्या होता है कि ये कंप्यूटर को क्या कर देता है, कंप्यूटर से जो virus होते हैं इनको ये डिलीट कर देता है। क्या कर देता है, डिलीट कर देता है, ठीक है। ये हमारे यहाँ पर क्या है, antivirus होते हैं, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे dca और pgdca से रिलेटेड। धन्यवाद।